नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। आरपीएफ की जो वैकेंसी है छियालीस सौ साठ पदों पे वो बिल्कुल आ चुकी है। इसका फॉर्म का जो आवेदन है, फॉर्म जो भरने का समय है वो भी आपका बहुत जल्द ओपन हो जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपको इस बार आरपीएफ बनना है तो बहुत सारी छोटी-छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है और आपको तैयारी एक सही दिशा में लेके चलनी है, क्योंकि ऐसे ही लोग वैकेंसी में, ऐसे ही लोग नौकरी नहीं पा जाते, लोग ऐसे ही सिलेक्शन नहीं ले लेते, उसके पीछे बहुत सारा त्याग होता है और बहुत अच्छी रणनीति होती है। तो आपकी भी रणनीति बहुत अच्छी होनी चाहिए और बाकी कितनी मेहनत कर सकते हो ये आपको समय के साथ तय करना है। अगर बात किया जाए कि आरपीएफ जो इससे पहले हुआ तो वर्ष 2018-19 में हुआ था, और तब अगर हम लोग कट ऑफ की बात करें, क्योंकि जब आप किसी एग्जाम की तैयारी करते हो तो सबसे पहले जरूरी ये हो जाता है कि आपको लक्ष्य अपना क्या रखना है। जब आप अपना लक्ष्य निर्धारित कर लेते हो तो उस लक्ष्य के बिहाफ पे आप लोग क्या करते हो, अपनी तैयारी भी करते रहते हो। हर बार अपना लक्ष्य देखते रहते हो कि मुझे यहाँ तक पहुंचना है, मैं तैयारी में यहाँ पहुंच गया हूँ, यहाँ से मुझे अभी इतना रास्ता तय करना है, वो बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो इस पूरे सेशन में वर्ष 2018 और 2024 में क्या सर्कमस्टांसेस रहे हैं, क्या कट ऑफ रहा है, क्या कट ऑफ 2024 में हो सकता है, 2018 में क्या सिचुएशन था, क्या माहौल था, 2024 में क्या होने वाला है, सब कुछ हम लोग इस वीडियो में बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे। तो एक बहुत बढ़िया कंपैरेटिव वे में मैं आपको ये बताने का प्रयास करना चाह रहा हूं इसमें कि अगर वैकेंसी की संख्या देखी जाए तो वर्ष 2018-19 में लगभग 9,700 पद थे, लगभग 8,619 कांस्टेबल के केवल थे और 1120 पद आपके एसआई के थे। जबकि अगर वर्ष 2024 की बात किया जाए दोस्तों तो यहाँ पे कांस्टेबल के 4208 पद हैं और एसआई के मात्र चार सौ बावन पद हैं, मतलब 4600 पद हैं। अगर देखा जाए तो इसका कहीं ना कहीं आधे से भी कम पद इस बार आया है। और अगर पदों की संख्या आधी है तो ये तो ऐसा नहीं हो सकता कि फिर आवेदन आधे हों, क्योंकि 5 साल में कोई वैकेंसी नहीं आई है, इन्होंने रिलैक्सेशन तो 3 साल का दिया है, जिससे इस बार फॉर्म जो भरे जाएंगे वो कहीं ना कहीं 2018 और 19 के सापेक्ष में अगर उससे कंपैरिजन किया जाए तो उससे कहीं ज्यादा फॉर्म इस बार आने के चांसेस है। और अगर, अगर फॉर्म ज्यादा आएगा, अगर एप्लीकेंट 2024 में हाई होंगे, यहाँ पे अगर लो रहे होंगे, यहाँ पे अगर वैकेंसी ज्यादा थी, यहाँ पे वैकेंसी क्या है, यहाँ पे वैकेंसी कम है, तो इसका सीधा क्या फर्क किस पे पड़ेगा, सीधा फर्क पड़ेगा आपका कट ऑफ पे। क्योंकि कट ऑफ पे जो सबसे ज्यादा फर्क पड़ता है वो फर्क यही पड़ता है कि उसमें कंपटीशन किस लेवल का है और दूसरी बात पेपर का लेवल क्या है। अभी क्योंकि 2024 का तो पेपर नहीं हुआ है तो इसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते, लेकिन 2018 का पेपर की बात किया जाए तो 2018 के जो पेपर लेवल था वो मॉडरेट लेवल था और उसके आधार पे हम लोग कट ऑफ की बात करेंगे। तो यहाँ पे जो सारे पैरामीटर है वहां पे मैं आपको बता दिया हूं। इसके अतिरिक्त एक जो पैरामीटर है वो आपका है रिसोर्सेज। 2018 की बात किया जाए तो बच्चों के पास इतना यूट्यूब पे रिसोर्सेज नहीं थे, इतने उनके पास पढ़ने के ऑनलाइन ऑफलाइन साधन नहीं थे, इतनी उनके पास किताबें नहीं थी, इतनी जागरूकता नहीं थी, जिसके कारण से कहीं ना कहीं हो सकता है उनकी तैयारी में वो स्मूथनेस ना मिली हो जो इस बार वर्ष 2024 में मिलेगी। तो ये सारे ही फैक्टर ये बता रहे हैं कि वर्ष 2024 का कट ऑफ हाई जा सकता है। अगर इसे कोई कम कर सकता है तो वो केवल है पेपर का लेवल। अगर पेपर का लेवल बहुत कठिन हो गया तभी जाके आपका कट ऑफ क्या होगा, कम होगा, अन्यथा आप कोई भी चांस ये मत लेके चलेगा कि कट ऑफ पिछली बार से कम रहेगा। अब जब कट ऑफ की बात है तो सबसे पहले हम लोग इस बात की चर्चा करेंगे कि आखिर ये कट ऑफ कितने में होता है। तो ये पूरा कट ऑफ है आरपीएफ एसआई का कट ऑफ, और मैं कांस्टेबल भी दिखा रहा हूं क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि 90 मिनट में आपका 120 क्वेश्चन होता है और ये आपका एक नंबर पॉजिटिव होता है और वन थर्ड आपका क्या होता है, निगेटिव होता है। ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए, इसके आधार पे ही आपका ये कट ऑफ थोड़ा सा डिसाइड होगा। अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे जो कट ऑफ एसआई की बात करें तो ये क्या करते हैं, कट ऑफ जो रेलवे में होता है वो ग्रुप वाइज होता है। अब आप पूछेंगे कि ये ग्रुप क्या है सर, तो बेटा जो ग्रुप होता है वो आपको बता दूं ये जोन होता है जहां से फॉर्म भरा जाता है। सबसे पहले मैं आपको ग्रुप समझा दूं कि आखिर ये ग्रुप क्या है। ये ग्रुप समझने के लिए आप एक चीज समझिएगा, जैसे आप देखेंगे group A B C D E F, तो ए में क्या होता है, यहाँ पे एस आर, एस आर मतलब आपका क्या हो गया, साउदर्न रेलवे हो गया, S W R southern western railway हो गया, एस सी आर आपका साउदर्न सेंट्रल रेलवे हो गया, S S C R central railway हो गया, डब्ल्यू आर वेस्टर्न रेलवे हो गया। ठीक ऐसे जो आपका ये एन एफ आर है, यहाँ पे अगर आप एन एफ आर देखोगे तो नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे हो गया। तो ये जोन है, जबकि जो ग्रुप एफ है ये ये आरपीएफ आरपीएसएफ होता है जहां पे स्पेशल फोर्स होते हैं, ये एसआई में जनरली नहीं होता है। तो अगर हम लोग इसके बिहाफ पे देखें तो किस जोन से, किस ग्रुप से कितना कट ऑफ गया था, इसमें जो मैंने रेड से मार्क कर रखा है ये वो जोन है जो सबसे हॉट जोन है, मतलब सबसे खतरनाक जोन है, मतलब सबसे ज्यादा कट ऑफ जहां पे जाता है। तो अगर आप अनरिजर्व्ड कैटेगरी में देखोगे वर्ष 2018 के कट ऑफ में, तो एसआई में 100.76 कट ऑफ गया था। कितना, 100.76 कट ऑफ गया था। और अगर हम लोग किसकी बात करेंगे, ओबीसी की बात करेंगे, तो ये ये भी कहां से, ग्रुप बी से ही 90.06 गया था सबसे ज्यादा। जबकि अगर हम लोग किसकी बात करेंगे, ग्रुप डी में, यहाँ पे एसटी का जो था वो ग्रुप डी में सबसे ज्यादा था, और एससी, अगर एससी की बात करें तो ग्रुप बी यहाँ में यहाँ पे सबसे ज्यादा था। ओबीसी का जो था, ओबीसी का सबसे ज्यादा कहाँ पे था, सत्तानबे दशमलव पांच, यहाँ पे आपका डी में, ग्रुप डी में सबसे ज्यादा था। और अगर मैं जो हरा वाला बात किया हूं, ये हरा वाला मतलब कि सबसे कम कट ऑफ जहां पे जाता है उसको मैंने दर्शाया है। तो आप देखोगे ग्रुप ई जो है ये सबसे कम कट ऑफ, चाहे मेल की बात करें चाहे फीमेल की बात करें, फिर भी अगर 100 कट ऑफ कहां पे गया है ग्रुप बी का, ये 2018 में गया है, ये 120 क्वेश्चन में गया है, जहां पे वन थर्ड निगेटिव है। मतलब आप समझो कि जो सबसे लीस्ट बच्चा सिलेक्टेड हुआ होगा उसका नंबर सौ दशमलव सात छह रहा होगा। इसका मतलब टॉपर के नंबर तो बहुत ज्यादा रहे होंगे। सबसे लीस्ट सिलेक्टेड बच्चे का अगर 100 रहा होगा, अगर 120 में से वो 115 क्वेश्चन भी किया होगा, 15 गलत किया होगा, तो तब भी जाके कम से कम उसे 11-12 तो मैक्सिमम गलत कर सकता है। अगर 115 किया होगा तो 11-12 ही गलत कर सकता है, इससे ज्यादा गलत नहीं कर सकता है। तो वो किस लेवल पे बच्चे रहे होंगे जब आपके सौ दशमलव सात छह एक सौ बीस में से गया है। ये बहुत ज्यादा कट ऑफ होता है बेटा, ये पचासी परसेंट के आसपास कट ऑफ होता है 120 नंबर में, और बहुत ज्यादा होता है। हालांकि आपको सुकून ये भी मिलेगा कि अगर मिनिमम की बात किया जाए तो मिनिमम में यहाँ पे अगर ग्रुप ई में देखा जाए तो यहाँ पे एसटी का है, जबकि जनरल में देखा जाए तो मिनिमम कहाँ पे गया है, पचासी पे गया है। पचासी मतलब आप बोल सकते हो कि लगभग आपका सत्तर सत्तर परसेंट के आसपास आपका कट ऑफ वहां पे गया है, वो भी आपका ये किसका एसटी का गया है पचासी पे, जबकि जनरल का कट ऑफ सबसे जो कम गया है वो चौहत्तर दशमलव दो दो पे गया है, ये ग्रुप ई में गया है। तो ये आप समझ सकते हो कि यहाँ पे कट ऑफ इस बार कितना हाई जाने वाला है। ऐसे अगर फीमेल की बात करें तो फीमेल में जो सबसे हाईएस्ट कट ऑफ अगर अनरिजर्व कैटेगरी की देखें तो अनरिजर्व कैटेगरी में वो भी ग्रुप डी का, ग्रुप डी में सबसे ज्यादा रहा है, और सबसे कम अगर देखा जाए तो बयालीस रहा है कहां पे, ग्रुप ई का। ऐसे ही अगर ओबीसी में देखा जाए तो ग्रुप डी में ही सबसे ज्यादा कहां पे है, चौरासी दशमलव चार पांच कट ऑफ रहा है फीमेल का, और अगर सबसे कम की बात किया जाए तो क्या है, ग्रुप ई है। एससी में देखा जाए तो यहाँ पे ग्रुप बी में गया था, और एसटी में देखा जाए तो बहत्तर दशमलव चार नौ था। तो ये कट ऑफ आपका कांस्टेबल का था, सॉरी एसआई का था। अगर आप कांस्टेबल की बात करोगे तो कांस्टेबल में अगर आप अनरिजर्व्ड की देखोगे तो यहाँ पे यहाँ पे कट ऑफ आपको क्या है, तिरासी दशमलव आठ दो दिख रहा है। अब इसका मतलब ये अनरिजर्व्ड ग्रुप ए में, जबकि सबसे ज्यादा जो कट ऑफ अगर देखा जाए तो ग्रुप डी में एक सौ सत्रह दशमलव आठ तीन, मतलब ये कितना खतरनाक जोन रहा होगा जो आपका ये कट ऑफ आपका इतना हाई जा रखा है। ऐसे अगर फीमेल की बात किया जाए तो फीमेल की जो अनरिजर्व्ड है हाईएस्ट कितना गया है, चौहत्तर दशमलव सात पांच है। तो ये आपके एक बार आप इसे स्क्रीनशॉट पे लेके देख भी सकते हो, ये आपके जो कट ऑफ रहे हैं ये जोन वाइज आपके कट ऑफ निकलते हैं। तो लगभग अगर देखा जाए एसआई में सौ के आसपास, और अगर इसमें हम ऑन एवरेज कट ऑफ देखें तो ऑन एवरेज अगर अनरिजर्व में देखा जाए तिरासी नवासी सतासी पचास तिरानवे, लगभग पचासी से सौ अगर एवरेज ऑन एवरेज देखा जाए तो पचासी से सौ के बीच में आपका क्या आ जाएगा, एवरेज आ जाएगा, या कांस्टेबल का आ जाएगा। और अगर हम लोग एसआई की बात करें तो एसआई में भी अगर अनरिजर्व देखोगे तो ये पंचानबे से लेके एक सौ पांच आपका क्या आ जाएगा, ये आपका एसआई का आ जाएगा। मतलब कि अभी इससे आप कम से कम पांच से दस क्वेश्चन आगे ही, पांच से दस नंबर ज्यादा ही लेके चलना दो हज़ार चौबीस में, अगर पेपर का लेवल जैसा पिछली बार था वैसा ही रहा तब। पेपर बहुत कठिन आ जाए तो नो डाउट आपका क्या हो जाएगा, आपका कट ऑफ नीचे जाएगा, बट उसके चांसेस बहुत कम है। तो आप अपनी तैयारी बेटा अभी से चालू कर दो। टीम Pariksha Plus इसके लिए बहुत बेहतरीन कोर्स लेके आ रही है, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में कंप्लीट आपका आरपीएफ का कांस्टेबल प्लस एसआई दोनों है। इस बार हो सकता है दोनों का सिंगल पेपर हो और एक ही आपका क्या आए, एक ही के आधार पे उसी पे आपका कट ऑफ बने और उसी पे आधारित आपका क्या हो, सब कुछ फाइनल सिलेक्शन भी हो। बाकी पूरा पैरामीटर इससे पहले के वीडियो में मैंने सब कुछ बता दिया है कि आपका रेस कितना चाहिए, आपका लॉन्ग जंप कितना चाहिए, आपका हाई जंप कितना चाहिए, ये सारे फिजिकल पैरामीटर बता दिए हैं। मेडिकल पैरामीटर भी आपको आशीष सर बता देंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और अगर आप आरपीएफ की तैयारी करना चाहते हैं तो परीक्षा प्लस ऐप अवश्य डाउनलोड कर लीजिएगा और वहां से कोर्स अवश्य जुड़ जाइएगा, क्योंकि बहुत बेहतरीन तैयारी आरपीएफ की यहाँ पे रेलवे की करवाई जा रही है। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।